जिसे नहीं आता cake banana वो देखे ये वीडियो। आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी रेसिपी जो बच्चे, बड़ों सभी को पसंद आएगी। घर में पार्टी हो, बर्थडे हो या गेट टुगेदर हो, अगर ये बनाया और सबको खिलाया ना तो सब आपके फ़ैन हो जाएंगे। आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी रेसिपी जो बिना अवन, बिना मैदा, बिना अंडे के बनाएंगे, वो है Mini chocolate cake. ये cake देखने में और खाने में इतना बढ़िया होता है ना कि बच्चे हो या बड़े, एक एक की जगह दो दो खा जाएंगे। और तो और ये इतना छोटा सा cake होता है ना, इसे banana बहुत ही आसान है। चलिए फिर देर ना करते हुए banana शुरू करते हैं। चॉकलेट मिनी cake बनाने के लिए हम लेंगे बाउल। बाउल में रखेंगे छन्नी, छन्नी में डालेंगे गेहूं का आटा।
एक कप गेहूं का आटा लेंगे।
ये cake मैदा से नहीं बनाएंगे। साथ में डालेंगे आधा कप पाउडर शुगर, चीनी को पीसकर पाउडर बना लेंगे। नेक्स्ट डालेंगे एक tablespoon milk powder. Milk powder डालने से cake में बहुत ही बढ़िया टेक्सचर आएगा। अब डालेंगे दो टेबलस्पून कोको पाउडर, एक टीस्पून बेकिंग पाउडर, आधा टीस्पून बेकिंग सोडा, एक पिंच नमक डालेंगे। सभी चीज़ों को छन्नी से छानेंगे। ये देखिए सभी चीज़ों को बढ़िया से छान लिया है। अब हम लेंगे दूसरा बाउल, उसमें डालेंगे थ्री फोर्थ कप दूध। दूध रूम टेम्परेचर वाला यूज करेंगे। साथ में डालेंगे एक चौथाई कप तेल, एक टीस्पून वनीला एसेंस और एक चौथाई कप दही डालेंगे। अब विस्कर से सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स करेंगे। वनीला एसेंस डालने से cake में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स करना है जब तक कि दूध और तेल आपस में मिल ना जाए। ये देखिए सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसे हम पहले वाले बाउल में डालेंगे और विस्कर से मिक्स करेंगे और स्मूथ बैटर तैयार करेंगे। हमें इसे एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है। फ्रेंड्स, ये मिनी cake इतना बढ़िया लगता है ना कि आपके घर में कोई भी छोटा मोटा फंक्शन हो या फिर किसी का बर्थडे हो तो आप इस cake को बना सकते हैं। और इस cake को बनाने में कोई मेहनत भी नहीं लगती है और ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है। एक बार आप भी बनाकर इसे ट्राई करें। ये देखिए cake का बैटर तैयार हो गया है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ना ज़्यादा गाढ़ी है ना ज़्यादा पतली है। अगर आपको बैटर गाढ़ा लगता है तो आप दूध मिला सकते हैं। बैटर तैयार हो गया है। अब हम डालेंगे आधा टीस्पून विनेगर और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लिया है और बैटर भी रेडी हो गया है। आज हम ये मिनी cake बनाएंगे appe Pan में। अगर आपके पास appe Pan नहीं है तो आपके घर में छोटी-छोटी कटोरियाँ होंगी, उसमें आप तेल लगाइए और कढ़ाई को प्रीहीट करके ये कटोरियाँ रख दीजिए और 20 से 25 मिनट के बाद आपका ये cake बनकर तैयार हो जाएगा। लेकिन आज मैं ये cake appe Pan में बना रही हूँ। appe Pan को तेल से ग्रीस करेंगे और एक चम्मच बैटर डालेंगे। याद रखिएगा एक टेबल स्पून से ज़्यादा बैटर नहीं डालना है क्योंकि cake जो है फूलता है।
अब इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। अब इसे ढककर आठ मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे। फ्रेंड्स, appe Pan में cake बहुत ही ज़्यादा जल्दी बनता है। एक बार appe Pan में आप भी बनाकर ट्राई करें। आठ मिनट हो गए हैं। टूथपिक से चेक करते हैं, टूथपिक क्लियर है। ये देखिए, cake बनकर तैयार हो गया है और नीचे से भी ये जला नहीं है। इसे चॉकलेट गनाश से गार्निश करेंगे। मैं इसे तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट cake बना है। ना ये जला है ना ये चिपका है। बहुत ही इजीली और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो गया है। आप भी अपने घर में Mini chocolate cake बनाकर ट्राई करें और अपने बच्चों के साथ एंजॉय करें। वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं। जल्दी मिलते हैं नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।